Hello dear students, welcome to Professor SP Goyal's IAS Classroom. प्यारे विद्यार्थियों, आज मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्या CURRENT AFFAIRS हम रोजाना करें, 15-20 क्वेश्चंस रोजाना न्यूज का एनालिसिस करें, वो फायदेमंद है, यूजफुल है, या आप फरवरी में इकट्ठा करोगे मैगजीन से? अब हम The Hindu और the Indian Express दोनों न्यूज़पेपर को स्क्वीज करते हैं रोजाना 4 घंटे, और ये बहुत बड़ा चैलेंज है मेरे पे। सुबह मैंने ये जो है अपनी विल से लिया है, प्रेशर नहीं है। मैं चाहता हूं कि 4 घंटे न्यूज़पेपर का एनालिसिस करके आपको एमसीक्यू निकाल के आपको बिल्कुल शीशे की तरह ट्रांसपेरेंट, ताकि आप पेपर में जो है फुल्ली कॉन्फिडेंट हो। तो आप बताइए, क्या ये स्ट्रेटजी अच्छी नहीं है, परफेक्ट नहीं है कि रोजाना करंट अफेयर हम करके न्यूज़पेपर एनालिसिस करके रोजाना बड़ी जो है शांति से जो है नींद आएगी हमें रात को और कॉन्फिडेंस आएगा। क्यों? क्योंकि जीएस पेपर 1 पूरी सेफली आराम से क्वालिफाई हो जाएगा और जीएस पेपर 1, 2, 3, 4 और एसए उसमें बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। आप मेरे साथ जुड़े रहिए पूरे साल। साथ ही मैं 2024 के जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, जो 16 जून को अपीयर होंगे, उनको मैं 50-60 क्वेश्चन Mains के जो आपके उनमें से मुझे पूरी उम्मीद है कि 4-5 क्वेश्चन तो जरूर आएंगे। मान लिया 50 नंबर का आ गया करंट अफेयर में, तो 40-50 नंबर का एग्रीकल्चर में आ गया, 100 नंबर का तो ये समझ लीजिए कि मैं आपको उसका मटेरियल मैंने देना है। और 2025 के जो मेरे CURRENT AFFAIRS ESSENTIALS के कैंडिडेट है, उनको मैं ये चाहता हूं कि कम से कम इस कोर्स की वजह से 100 मार्क्स आपके मेन में बढ़ जाएं और प्रिलिमिनरी में आपको कोई शक शुबा नहीं होना चाहिए। जीएस पेपर 1 में आपने मेरे साथ मेहनत करनी है, रोजाना करना है, ये मेरी कंडीशन है। डेली CURRENT AFFAIRS मेरे साथ करना है, तब आपका ये समझ लिया रैंक भी आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो CURRENT AFFAIRS ESSENTIALS के 2025 25 मई को आपका पेपर है, ये मेरी आपको गारंटी है। CURRENT AFFAIRS के लिए आपको कहीं से भी कोई किताब मैगजीन नहीं देखनी पड़ेगी, आप मास्टर हो जाओगे। और जब आप मैगजीन को देखोगे तो ऐसा लगेगा इससे ज्यादा तो मुझे ही आता है। मेरे पास जो है बीस हजार स्टेटमेंट है करंट अफेयर्स के, पांच हजार से ज्यादा क्वेश्चन है करंट अफेयर्स के। भाई पांच हजार क्वेश्चन वाला तो मैं समझता हूँ ही इज द रिचेस्ट एस्पिरेंट। अब हिंदू की शुरू करते हैं हम न्यूज एनालिसिस। सबसे पहले मैं वर्ल्ड पेज की छोटी सी न्यूज होती है, इसको मैं क्वेश्चन में बदलता हूँ रोजाना। अब रशिया यूक्रेन पे बार बार अटैक कर रहा है। अब आपने ये देखना है अब यूक्रेन से कौन कौन सी टेरिटरीज रशिया ले चुके हैं, ऑक्यूपाई कर चुके हैं, वो एक आपका दो नंबर का क्वेश्चन आ सकता है किसी पेयर में। अब ये टेक्स्ट एंड कंटेस्ट पे एक क्वेश्चन आता है आपका, या प्रीलिम का या मेन का, मैं तो रोजाना मिलता है मुझे। आज ये देखिए कम से कम छह आर्टिकल थे एडिटोरियल पेज पे, मैंने सिर्फ एक ईरान का सिंपल सा लिया, वो पांच आर्टिकल मैंने बहुत ध्यान से पढ़े और उनका आपका समय बचा दिया। मैंने देखा कि इसका कॉस्ट बेनिफिट रेशियो क्या है पढ़ने का, क्या कोई ऐसा क्वेश्चन तो नहीं है जो बच्चों के एग्जाम में आ जाए, बिल्कुल नहीं है। ये आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए, डरना नहीं है कि ये आर्टिकल नहीं पढ़ा तो मैं कभी गड़बड़ हो जाए, नहीं। मैंने पांच आर्टिकल छोड़ दिए, ये भी समय बचाना, इसको कहते हैं स्मार्ट स्टडी। अब ये टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट पर लिया सीधा मैंने, इंडिया चाइना कंजम्पशन कंपैरिजन। भैया कई बार पिछली बार एग्रीकल्चर का आ गया, इस बार ये पूछ ले दो नंबर का, इंडिया चाइना के कंजम्पशन पैटर्न जो ना क्या है। अब ये सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमारी पॉपुलेशन चाइना से सरपास कर गई है और चाइना की जो है टोटल फर्टिलिटी रेट है वो नेगेटिव में चली गई, माइनस वन परसेंट, और हमारी जो है टोटल फर्टिलिटी रेट है वो है टू पॉइंट वन, और दो हजार साठ तक हमारी पीक पर चली जाएगी। एक तो ये क्वेश्चन बन गया आपका एक स्टेटमेंट तो Prelims की। उसके बाद ये कंजम्पशन पैटर्न्स बता रखे हैं, इसका मैंने जो है एनालिसिस करके चार स्टेटमेंट निकाली है आपने, और ज्यादा एक तो आपने चार्ट पढ़ने, चार्ट देखने, हु स्पेंड्स मोर, ऐसे इन चार्ट को देखोगे ना आप, इन याद कुछ नहीं करना, सिर्फ आपने ये देखना है किस कंट्री की क्या ट्रेंड है, इंक्रीजिंग है डिक्रीजिंग है। इससे क्या है आपका शार्प हो जाएगा माइंड। अब ये देखिए, China recorded a negative population growth rate, a consumer is one, ये कंज्यूमर की डेफिनेशन है, परचेजिंग पावर पैरिटी दो हज़ार सत्रह में दी गई है। Who spends more than twelve dollar US dollar a day, एक दिन में जो बारह यूएस डॉलर से ज्यादा खर्चा कर देगा ना, करीब करीब एक हजार रुपये एक दिन का, उस या उससे ज्यादा, तो वो कंज्यूमर कहलाता है। As a percentage of GDP India spend significantly more on consumption than China. ये याद रखना हमने, डाटा याद नहीं करना, लेकिन ये तो जरूर पता होना चाहिए।
Final consumption constitute 68% of GDP for India. China की बहुत कम है फाइनल कंजम्पशन, हमारी बहुत ज्यादा है। ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं दो दो नंबर के, जो कि कोई भी बच्चा नहीं कर पाता, मैं देख रहा हूं। ये क्वेश्चन आएंगे, ये ट्रेंड है यूपीएससी के पेपर सेटर का पेपर बनाने का। इसलिए मैं कहता हूं हमेशा पेपर डिफिकल्ट नहीं है, अनकन्वेंशनल है। अब ये वीनस प्लेनेट है, ये इसकी वाटर की बताई गई है, solve the Venus water mystery. Venus जो प्लेनेट है वो एक लाख टाइम्स ड्रायर है हमारी अर्थ से। ये हमें नहीं पता था, मुझे भी नहीं पता था। और जो वहां पे वाटर वेपर फॉर्म में है, क्योंकि वहां जो टेम्परेचर वो बॉइलिंग पॉइंट से ऊपर है वीनस पे। ये चीजें हमें कॉमन जो आसपास होती है, न्यूज़पेपर में आती है, पता होना चाहिए। अब ये साइंस पेज भी अगेन एक आर्टिकल है। रोजाना मैं दो क्वेश्चन साइंस पेज के दे रहा हूं, इसका मतलब सात सौ क्वेश्चन तो मैं साइंस पेज के दे दूंगा आपको। वर्ल्ड न्यूज से दो तीन क्वेश्चन रोज लाता हूं, सात सौ आठ सौ क्वेश्चन वर्ल्ड के दे दूंगा। कहां से क्वेश्चन एग्जामिनर कैसे बचेगा हमारे से? एग्जामिनर जैसा मर्जी क्वेश्चन डाल ले, कैसा ही क्वेश्चन डाल ले, जैसे वर्ल्ड न्यूज पे हम सारे कवर कर रहे हैं हंड्रेड परसेंट। एनवायरमेंट, ये साइंस पेज पर एनवायरमेंट, स्पेस, हेल्थ, सारी तरह की न्यूज आ रही है। सात सौ क्वेश्चन, एक हजार क्वेश्चन मान लिया मैंने दे दिए आपको साइंस के, तो क्या बचेगा करंट में? अब ये बॉब बॉब ट्री है कोई, वो बॉब ट्री, ये मेडागास्कर और अफ्रीका ऑस्ट्रेलिया में, ये वुड के लिए इसके कई जो है इसके फायदे हैं। तो इसके बारे में इसमें बताया गया है, इसकी लीनिएज कहाँ पे है बाबा ट्री की, मेडागास्कर, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया। इसमें से दो लाइन निकाल देंगे। ये सारे क्वेश्चन मैंने निकाल दिए, आज सोलह क्वेश्चन निकाले हैं, इसमें तो मैं आपको चार या पांच दिखा रहा हूं, बाकी टाइप करके और प्रॉपर वे से न्यूज लगा के पीडीएफ आपके मेल पे डाल देंगे, आपके नोट्स में मिल जाएगी इमीडिएटली। कितनी बढ़िया बात है, जो मर्जी न्यूज पढ़ो आप, जो मर्जी क्वेश्चन पढ़ो, उसमें सोलह क्वेश्चन मिलेंगे आपके। जबकि आजकल पॉलिटिकल न्यूज आती है, उसके बावजूद कितना बड़ा चैलेंज है मेरे ऊपर, मेरे सामने। लेकिन आपका जो प्यार है, आपका जो फीडबैक आ रहा है, जो आप कहते हैं भी हर बच्चा यही कह रहा है, जितने बच्चे करीब करीब हंड्रेड बच्चों के करीब मेरी बात होगी कि जी इंडिया में सबसे ऊपर है करंट अफेयर हमारा, हम जो कर रहे हैं ये ये मेरे लिए सबसे खुशी की बात है। तो ये ऐसे पूछ लिया, मान लिया बोबाब ट्री पूछ लिया, क्वेश्चन यहीं से आएगा फिर, और कहीं से नहीं मिलेगा, ये किसी मैगजीन में नहीं मिलेगा बोबाब ट्री। अब फिलीपाइंस की मैंने जो है दो हज़ार तेईस चौबीस में रिवीजन ऑफ कोर्स में पचास से ज्यादा नक्शे टोटल दिए, जिसमें फिलीपाइंस, साउथ चाइना सी का भी है। अब साउथ चाइना सी में से एक क्वेश्चन आएगा दो नंबर का, मुझे पूरा अब मैप मैंने साथ ही लगा दिया इसके, ताकि आपका समय बच जाए। Paracel island, Scarborough Shoal, Spratly island, ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, लोकेशंस हैं, इसलिए मैं आपको साथ ही, अब मैंने जो क्या किया है, ये इनोवेशन अब की है इस कोर्स में। उन बच्चों को तो मैंने अलग से दे दिया पचास से ज़्यादा, आपको भी दूंगा ऐसे ही वीडियो बना के, लेकिन अब मैंने न्यूज़ के साथ भी डालने शुरू कर दिया ताकि जब न्यूज़ पढ़ो तो आप उसी समय जल्दी से जल्दी अपना मैप देख लो, ये कहाँ पे है, वियतनाम कहाँ पे है, इसमें मलेशिया कहाँ पे है, चाइना कौन से बॉर्डर कंट्री है, हांगकांग, ये सारे बॉर्डर कंट्री भी आपको पता चल जाएगा। अब ये Serum Institute of India premier institute है, वर्ल्ड की largest manufacturer of vaccine by number of doses. Number of vaccine नहीं कह रहा मैं, नंबर ऑफ डोजेज कितना इंपॉर्टेंट है। मलेरिया वैक्सीन हम जो है अफ्रीका को एक्सपोर्ट करने जा रहे हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। अब ये पता होना चाहिए हमें कि मलेरिया की वैक्सीन कौन सी है। ये ये साइंस पेज में बहुत बार आ चुके हैं पिछले साल, आर ट्वेंटी वन और मैट्रिक्स एम, ये सात आठ कंट्री में भेज रहे हैं हम, कोंगो में, साउथ सुडान में। अब ये इंपॉर्टेंट ये है कि ये वैक्सीन आप कहेंगे कि मलेरिया के इंडिया में क्यों नहीं है। इंडिया में जो पैरासाइट आता है वो दूसरा है, आपने चेक करना है, इसमें लिखा नहीं है ना अभी। और अफ्रीका में दूसरा पैरासाइट है मलेरियल, वहां काम करेगी ये वैक्सीन। कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो नंबर का आपका Prelims का कितना इंपॉर्टेंट है, आप अंदाजा लगाए आपने। तो ये बड़ी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, कई लाख बच्चे जो है वहां पे मलेरिया से मर जाते हैं अफ्रीकन कंट्री में, हमने उनको बचाना है। अब ये क्वेश्चन निकाल दिया, देखिए इसमें कितनी चीजें मिल गई आपको। Serum Institute of India and University of Oxford ये मिलके बना रही है R twenty one matrix M. This is the most expected question in 2024 16 June. ये बैंक में है, क्वेश्चन बैंक में, मुझे पूरी उम्मीद है। About 50 lakh children in Africa die of malaria, कितनी बड़ी बात है। और इंडिया वैक्सीन भेजेगा, इतना अच्छा काम कर रहा है India. Serum Institute of India world largest manufacturer of vaccine by number of doses. जब अफ्रीका के हम कंट्री के अपने बायलेटरल रिलेशन दिखेंगे ना, अफ्रीका के साथ रिलेशंस, उसमें ये दे सकते हैं हम दो लाइन लिख के, पूरे नंबर आएंगे कि मलेरिया के वैक्सीन भेज रहे हैं ये आर ट्वेंटी वन। Then और अभी कहाँ दे रहे हैं हम, साउथ सुडान और डीआर कोंगो, ये पांच छह कंट्री में देंगे हम, क्योंकि वो ट्रॉपिकल है। ट्रॉपिकल कंट्री में मलेरिया सबसे ज्यादा है, vector borne disease, dengue, malaria, chikungunya, ये सारी डिजीज, ठीक है भाई। ये आज का मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है Indian Express में एक्सप्लेन्ड पेज पे। और मैं एक्सप्लेन्ड पेज में रोजाना तीन चार आपको क्वेश्चन भेजता हूँ बना के, चार चार स्टेटमेंट के। मान लिया मैंने बीस स्टेटमेंट भेज दिया आपको, कितना बड़ा काम कर दिया। हमारी आपकी ये ऑर्गेनिक रिलेशनशिप है जो कि मुझे ये एनकरेज करता है ये करने में। लेकिन आप जो है ये सारी चीजें कमेंट बॉक्स में डाला करो यूट्यूब वीडियो के कमेंट बॉक्स में चार पांच कमेंट आते हैं, मैं देखता रहता हूँ। मेरे पास बहुत समय है कमेंट बॉक्स देखने का, मैं जवाब दूंगा हर एक का। एंटार्क्टिक पार्लियामेंट क्या होती है? फर्स्ट टाइम सुना मैंने तो, क्या आपने सुना है? ये क्वेश्चन नए हैं, ये एग्जामिनर के लिए भी नए होते हैं। एग्जामिनर यहीं से पढ़ के बताता है। कल को मान लिया मैं एग्जामिनर हूँ होता तो मुझे भी नहीं पता था, और ये क्वेश्चन पढ़ने के बाद मुझे पता चल जाता। एंटार्क्टिक पार्लियामेंट में बच्चों को नहीं पता, मुझे भी नहीं पता, मैं ये इमीडिएटली डालता क्वेश्चन बैंक में यूपीएससी के। ऐसे पेपर बनते हैं, समझिए। Antarctic treaty consultative meeting, ATCM 46 कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? ATCM 46। और इसको क्या कहते हैं? एंटार्क्टिक पार्लियामेंट इसी को कहते हैं। और ये होने जा हमारे यहाँ 20 से 30 मई तक 11 दिन चलेगी। वर्ल्ड की कितनी इंपॉर्टेंट मीटिंग हमें पता ही नहीं किसी को। और कौन करवा रहा है इसको? The National Centre for Polar and Ocean Research Goa, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज में है। इसी ने जो है आर्टिक में विंटर एक्सपेडिशन भेजा है, यही एंटार्क्टिका में एक्सपेडिशन भेजती है। This is the apex organisation research की, समझ गए। और इंडिया जो है ने पहले 2007 में किया इसको होस्ट, 17 साल के बाद हो रही है, तो क्यों नहीं आएगा प्रीलिम में, क्यों नहीं आएगा मेन में? ये 24 में भी आ सकता है, 2025 में भी। अब आप सबसे पहले इसका मैप देखिए, हम मैप पे चलते हैं। ये मैप देखिए, दक्षिण गंगोत्री सबसे पहले हमने एस्टेब्लिश किया, फिर हमने मैत्री इसके साथ ही था, फिर भारती। अब हम भारती 2 लॉन्च करने जा रहे हैं, वहां पे एस्टेब्लिश करने जा रहे हैं, दो, 2029 में ऑपरेशनल हो जाएगा। हम रिसर्च करते हैं क्लाइमेट पे, जियोलॉजी पे, क्लाइमेटोलॉजी पे, जियोलॉजी पे, बहुत सारी मिनरोलॉजी पे। अब इसमें जो है 12 कंट्री हैं ट्रीटी में, 56 कंट्री तो ये अटेंड करेंगे 46 जो ट्रीटी की जो मीटिंग हो रही है एटीसीएम। लेकिन 12 कंट्री कौन से हैं अगर पढ़ना आप, Argentina, Australia, Belgium, Chile, France, Japan, New Zealand, Norway, South Africa, USSR, UK और यूएसए। और इंडिया ने कब ज्वाइन किया? 1983 में। ये हमें पता होना चाहिए। ये तो उसके बाद देखिए की फीचर्स ऑफ एंटार्क्टिक ट्रीटी, जो एंटार्क्टिका की ट्रीटी हुई है उसके की फीचर्स दे दिए इन्होंने तीन। यही लिखने हैं आपने सिर्फ एग्जाम में, 10 नंबर में, 15 नंबर में। किताब से लिखोगे नंबर कम आएंगे। मैं आज एग्जामिनर की तरह से बता रहा हूँ, पेपर सेटर की तरह से, कि हम चेक करने में क्या देखते हैं। मैं ये पॉइंट देखूंगा चेक करते हुए 3।
समझ गए? अब इंडिया का क्या रोल है एंटार्क्टिका में, इंडिया का कैसे बेनिफिट है, इस पे मैंने बहुत अच्छा एक 15 नंबर का क्वेश्चन सुबह स्ट्रक्चर किया आपके लिए। अब ध्यान से देखना मेरी मेहनत को, ये आपके काम आएगी, मैंने एग्जाम नहीं देना, आपके लिए लेके आया हूँ। अब ये इस पर क्वेश्चन देखिए पहले मैंने कैसे फ्रेम किए। India is hosting Antarctica treaty consultative meeting, मैंने बताया आपको, which is called Antarctica parliament, मई में। अब हम क्या करेंगे, हमारा 25 मई 2025 का पेपर है, हम भूल जाएँगे मई का, हमारे पास न्यूज भी नहीं होगी, हम ढूंढेंगे जो है मैगजीन में, मैगजीन में कुछ मिलेगा नहीं। इधर स्टेटमेंट मैंने आज 20 स्टेटमेंट बना दी, 20 स्टेटमेंट मैगजीन में मिल जाएगी? कदापि नहीं, फॉरगेट इट। इसलिए हमारी सक्सेस रेट कम है, मेरिट कम जा रही है। सक्सेस रेट तो यही रहेगा यूपीएससी का, लेने उन्होंने वही है 14,000 बच्चे, 13-14 हजार जितने लेते हैं, लेकिन इस तरह से पढ़ोगे तो मेरिट जो है ना 100 जा सकती है आराम से यूपीएससी की। यदि ये मेरे मेथड से आप परफेक्ट स्ट्रेटजी से करोगे ना, मिलके करेंगे तो 100 मेरिट जा सकती है। देन नेशनल सेंटर ये बहुत बार आया इस बार जब विंटर एक्सपीडिशन गया, इस बार याद रखना एक क्वेश्चन Prelims में विंटर एक्सपीडिशन आर्कटिक पे जो गया है हमारा दिसंबर जनवरी में, और एक क्वेश्चन या एंटार्क्टिका पर प्रीलिम में, और एक क्वेश्चन मेन में 10 या 15 नंबर का या तो आर्कटिक पे आएगा, आर्कटिक पे आएगा क्योंकि विंटर एक्सपीडिशन फर्स्ट टाइम गया, या फिर इस पे आएगा ट्रीटी पे, क्योंकि हम ये बहुत बड़ी सबमिट करने जा रहे हैं। समझ गए? ऐसे समझो चीजों को। बिल्कुल आपके पास एक साल है, यदि आप मेरे साथ इस तरह चलोगे ना तो ये आपको मैं पूरी तरह से परफेक्ट कर दूँगा स्टैटिक में भी, क्योंकि ये जो स्टैटिक क्वेश्चन आते हैं ना, मैंने कल मैं इंडिया ईयर बुक 2024 देख रहा था, ये उसमें दिया हुआ है साइंस पेज पे, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज में, तो वहाँ से भी मैं ले लेता हूँ क्वेश्चन। और मैंने बताया आपको कल इंडिया 2024 को ईयर बुक जो गवर्नमेंट पब्लिकेशन है सारी मिनिस्ट्री का, आपको वेबसाइट नहीं देखना पड़ेगा, पूरे साल में इतना अच्छी तरह से याद करा दूँगा समझा के, और नोट्स दे दूँगा पीडीएफ के सारे डेढ़ सौ दो सौ एमसीक्यू जितने पड़ेंगे प्रीलिम मेन के। तो ये देखिए इसमें वही चीज दी है मैंने, 56 मेंबर कंट्रीज अटेंड कर रहे हैं, ये अटेंड कर रहे हैं, मैंने बताया ना आपको, ये दे अटेंडिंग। और इंडिया ने कब ज्वाइन की? 1983 में। ये आप करेक्ट कर लेना, 56 कंट्रीज आर अटेंडिंग, ये सारे मेंबर नहीं है। मैंने न्यूज में आप अच्छी तरह से पढ़ना है इसको ध्यान से। प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन देखते ऐसा लगेगा बड़ा मुश्किल क्वेश्चन आया एग्जाम में, 15 नंबर का, कोड कोई नहीं कर पाएगा। लेकिन ये न्यूज मेरे साथ आपने पढ़ ली, ये समझ लिया आपने। अब आपको ये बहुत आसान लगेगा जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं या एसेंशियल कोर्स में है। क्यों? क्योंकि उनके पास इसका मैं मॉडल आंसर भी भेजूँगा। आप बनाओ पहले, मैं अभी इसलिए नहीं बनाता, आप बनाओ इसको जैसा भी बनता है, कच्चा पक्का, चाहे उसमें दो नंबर आए कोई बात नहीं, मैं इसको सात आठ तक लेके जाऊँगा ना, मॉडल आंसर बना के दिखाऊँगा आपको। What is Antarctica parliament, explain key features of the Antarctica treaty, उसी में आंसर दिया है एक्सप्लेन पेज पे। How is Antarctica important for India, उसी में दिया है कि हम क्लाइमेटोलॉजी पे, मिनरोलॉजी पे, ये सारी क्लाइमेट चेंज पे, मिनरल्स पे, ये सारी हम रिसर्च कर रहे हैं। What is India's role in Antarctica treaty, India के क्या रोल है इसमें। और एक और है, मैं पढ़ रहा था इसमें, अंटार्कटिका में जो है हम एक्सपीडिशन बड़े भेजते हैं हमेशा, वहाँ जगह बहुत ज्यादा है हमारे स्टेशन पे, और आर्कटिक में जैसे पाँच का भेजा, वहाँ जगह ही नहीं है रोकने की, ये भी नहीं पता होता हमें, हालाँकि मैं तो गया नहीं, लेकिन हमें ये चीजें पता होना चाहिए। आर्ट-, आर्कटिक में स्पेस की प्रॉब्लम है, स्पेस नहीं है, बड़े एक्सपीडिशन नहीं भेज सकते। यही पूछ लेंगे बड़े एक्सपीडिशन अंटार्कटिका में भेजें या आर्कटिक में भेजें। आ-, अंटार्कटिका में बहुत ज्यादा जगह है हमारे पास, पच्चीस पच्चीस तीस तीस के जा सकते हैं। कितनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन निकाली मैंने कॉमन सेंस की। अब ये आप देखिए, Humboldt glacier, Venezuela Andes mountain है, एंड्स माउंटेन है साउथ अमेरिका में। आप देखेंगे ना वेस्ट की तरफ, वहाँ पे वेनेजुएला में ये जो है ग्लेशियर है, ये लास्ट ग्लेशियर है वहाँ का, बाकी सारे पिघल चुके हैं क्लाइमेट चेंज से, ग्लोबल वार्मिंग से। छह ग्लेशियर, ग्लेशियर होते थे, पाँच खत्म हो गए, स्नो लेक बन गई उनकी। अब इसमें ग्लेशियर की डेफिनेशन भी दी है, रिवर्स ऑफ आइस क्या होते हैं और कैसे जो है हमारा वाटर सी राइज का जो लेवल है वो क्यों बढ़ता है, क्योंकि ग्लेशियर जो है ये फ्रेश वाटर के हमारे सोर्स है, पिघल के समुद्र में जाते हैं नदियों के थ्रू। यदि जल्दी पिघलेंगे ग्लोबल वार्मिंग से ज्यादा जल्दी जाएँगे, फ्लड आएँगी, इरोजन होगा, सॉइल इरोजन, क्लाइमेट को डैमेज होगा इस तरह से। तो ये आपने अब इंपॉर्टेंट ये है, कभी भी आपसे पूछने व्हाट इज हेमबोल्ट ग्लेशियर, कहाँ है ये, ला कोरोना क्या है, इट इज ए ग्लेशियर, कहाँ है, वेनेजुएला में। ये लास्ट ग्लेशियर रहेगा, इसलिए इंपॉर्टेंट है। ये हालाँकि स्टैटिक इंफॉर्मेशन है, ये ग्लेशियर कई सदियों से है, लेकिन आज हमें मिला है करंट अफेयर में, इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया। अब अब इसी में आया है न्यूज में, consider the following country which run through part of Andes mountain. Andes mountain आप देखेंगे, देखिए साउथ अमेरिका कंटिनेंट का पैसिफिक ओशन के साथ वेस्ट में, साउथ अमेरिका कंटिनेंट है इसके वेस्ट में बिल्कुल, ये कई कंट्री सबसे लंबा है ये वर्ल्ड का। आप कहेंगे ये तो हिमालय है, नहीं हिमालय से भी लंबा है ये। <laughs> ठीक है ना।
तो ये कितने कंट्री में है इसके अंदर, ये देखिए आप, सात कंट्री है निकाल के लाया हूँ मैं, सेवन। ये आपके लिए इतनी मेहनत इसलिए कर रहा हूँ कि आपका आसान हो जाए जो लबासना में जाना जो ना, और आप जो है बिल्कुल अपने प्राइड से जाएं, कॉन्फिडेंस से जाएं वहां कि मैं रैंक लेके जा रहा हूं। अब Argentina, Bolivia, Chile, Colombia, Ecuador, Peru, Venezuela. आपने एक चीज का और ध्यान दिया होगा, मैंने तेईस चौबीस में ये बहुत नक्शे दिए साउथ अमेरिका के, क्योंकि तीन चार साल से क्वेश्चन नहीं आया साउथ में, इस बार आएगा। क्यों आएगा मैं बताता हूँ। एक तो इलीगल गोल्ड माइनिंग के मैंने दिए हैं इसी पोर्शन में, एंडीज माउंटेन्स में, या इलीगल गोल्ड माइनिंग हो रही है, उसमें मरकरी और साइनाइड के पॉइजनिंग है। वो क्वेश्चन इस बार चौबीस में मुझे मुझे एक्सपेक्टेड है। तो ये ऐसे आपने करनी है सारे कंट्री जो है एंडीज माउंटेन में। अब ये डेथ ऑफ ए प्रेसिडेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ईरान के जो प्रेसिडेंट की एयर क्रैश में मृत्यु हो गई, ये अजरबैजान के ऊपर से थे, जा रहे थे वहां पे। तो एक तो आपको ईरान का जो है मैप में हमेशा, इस बार तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये 2024-25 में, कौन से कंट्री बॉर्डर करते हैं, कौन सी गल्फ है, कहाँ पे है लोकेशन, कौन सा सी है, ये आपको पता होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ईरान बिल्कुल सेंटर में है और वर्ल्ड में ये इसके मायने हैं इस कंट्री के। क्यों? ऑयल रिच कंट्री है। दूसरा, रेड सी पे कंट्रोल किया हुआ है थ्रू हौथीस, उधर इजराइल के साथ हमास लड़ रहे हैं, ये भी ईरान बैक कर रहे हैं। उधर हिजबुल्ला लेबनान में, हिजबुल्ला जो है इजराइल से लड़ रहे हैं, वो भी ये कंट्रोल कर रहे हैं। दूसरा, अमेरिका ने सैंक्शन लगा रखे हैं न्यूक्लियर इसके वेपन्स पे, न्यूक्लियर एग्रीमेंट पे उसे सैंक्शन लगा रखी है। फिर हम चाबहार पोर्ट जो है वो दस साल का हमने एग्रीमेंट किया है, हमारे भी ये भी आ सकता है ईरान इंडिया बाइलेटरल रिलेशंस। तो मतलब ईरान पे कोई भी क्वेश्चन इस बार दस नंबर का आ सकता है, पंद्रह नंबर का। और मैंने ये सारा कवर किया अपने MCQs में पिछले साल भी, और अब भी करो, पूरे साल में कवर कर दूंगा। तो इसका प्रेसिडेंट का आपको नाम पता होना चाहिए, इब्राहिम रईसी। एक तो ये क्या है, ये पूरी ये वो है सेकुलर कंट्री नहीं है, ये आपको पता होगा इस्लामिक कंट्री है। यहाँ पे आपको अ, अमीनी, आई थिंक शिवाज अमीनी, जिसको एग्जीक्यूट किया था इन्होंने, महिसा अमीनी, वो भी केस हुआ था। वहां पे वुमेन को जो है फ्रीडम नहीं, बिल्कुल इस्लामिक कंट्री है। तो ये आपने एक वहां पे अब जो है सुप्रीम जो लीडर है वो अयतुल्ला अली खामिनी, ये दूसरा है भी, और सेवेंटी नाइन में तो दूसरा था, ध्यान रखना, अयतुल्ला अली खोमेनी ये है वहां सुप्रीम लीडर ईरान का, और ये प्रेसिडेंट है, ये आपको पता होना चाहिए।
इसमें काफी सारी न्यूज आई है, देखना आप आज। अब ये है, ये एक्सप्लेन्ड पेज पे ई लिखा होता है ना रेड डॉट के साथ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, इकोनॉमी पेज पे भी आता है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज कवर करता है ये। India to keep watch on how Iran succession plans unfolds. जो नया प्रेसिडेंट आएगा उसके साथ कैसे हमारे रिलेशन रहेंगे, कैसे यूएसए के रहेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। एक इसमें ये वर्ड लिखा हुआ है, मैंने पिछली बार कवर किया है, P minus five plus one, P minus five plus one मैं इसका बना के दूंगा आपको। तो ये आपने एक इसमें थ्री एच एस लिखा हुआ है, three H S, three H S का मतलब है ईरान जो है हिजबुल्ला, हौथीज, हामा को बैक करता है, ठीक है। ये ऐसी चीजें पूछ लेते हैं Prelims में। अब नेक्स्ट न्यूज देखिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें क्वेश्चन आंसर दिए। हु वाज इब्राहिम रईसी के बारे में लिखा है। फिर ये व्हाट डज कंजर्वेटिज्म मीन, ये बड़ा कंजर्वेटिव थे ये, ये वहां जो भी आएगा वो कंजर्वेटिव होगा। फिर आप देखिए what is the current balance of power, what is the authority as of the president, क्या क्या अथॉरिटी है सुप्रीम लीडर की, क्या है, कौन कमांडर है फोर्सेज का वहां पे। ये सारे आपको अब सबसे अच्छा मिलेगा ये ईरान पे। राइसी की डेथ के बाद क्रैश में आपको ये आर्टिकल दो तीन मिले ना, ये हंड्रेड परसेंट आपका मेन का क्वेश्चन attempt करवा देंगे आप। कितनी अच्छी बात है, कहीं नहीं भागना आपने, इनमें से नोट्स बना लो आज। अब आपने एक तो ये ध्यान रखना है, joint comprehensive plan of action J C P O A दो हज़ार पंद्रह में डील हुई थी ईरान और वेस्टर्न पावर की, अमेरिका ने नहीं मानी। जब ट्रंप आया ना, ट्रंप ने वो कैंसिल कर दी और सैंक्शन लगा दी। अब ये सारा जो है इंटररिलेटेड करना है हमने। हम जो है चाबहार पोर्ट दस साल का एग्रीमेंट लिया है, अब अमेरिका के सैंक्शन किस तरह से लगेंगे, क्या होगा, the matter has to be seen, क्या होगा हमें नहीं पता कुछ भी। वो सारा आपने ऑब्जर्व करना है और एग्जाम में लिखना है यदि क्वेश्चन आता है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। अब इसमें लिखा है एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस। अब ये इसका झुकाव जो था, जो प्रेसिडेंट है उसका चाइना और रशिया के साथ था, ठीक है ना। तो ये आपने इस इन आर्टिकल को, तीन चार आर्टिकल को आज बहुत अच्छी तरह से पढ़ना है। दो हजार पच्चीस सेकेंड डेट एस्पिरेंट्स, आप कई सक्सेस की निशानी है यदि इस तरह से पढ़ोगे। प्यारे विद्यार्थियों, आपने नोट किया, पूरी वीडियो सुनी आपने, नोट किया कितने पैशन से, वो कितने चाव से, कितनी मेहनत से, चार पांच घंटे ये मैं जो है कितने अच्छी तरह से यूटिलाइज कर रहा हूँ आप लोगों के लिए।
आपकी सक्सेस मेरे लिए मायना रखती है। क्यों? आपके जो पेरेंट्स के ड्रीम्स हैं, आपके ड्रीम्स हैं, वो जल्दी से जल्दी पूरे हो। क्यों जल्दी से जल्दी का? कि ऐसा ना हो प्रीलिम में तीन तीन चार चार बार फेल हो जाए फिर आईएएस बने। वाई नॉट नाउ? अब क्यों नहीं? इसका फायदा क्या रहेगा? आप मान लीजिए इक्कीस बाईस साल की एज में हैं, आप सेक्रेटरी लेवल तक पहुंच जाओगे, होम सेक्रेटरी, कैबिनेट सेक्रेटरी, ये फायदा है। नहीं तो क्या है, additional chief secretary, special chief secretary तक जनरली रिटायर हो जाते हैं जो पच्चीस छब्बीस साल में बनते हैं। वो भी एक फायदा है दो तीन साल की सर्विस का भी, यदि आप मेरे साथ जुड़ोगे, जल्दी निकलोगे। Thank you very much, take care.